नमस्कार दोस्तों कैसे हो आप सभी आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे दोस्तों आज का जो टोपिक है CTU चंडिगड ट्रांसफोर्मिंग अंडर्टेकिंग बात करते हैं जो अभी आपकी जो एक्जाम होने वाले हैं चंडिगड जो ड्राइवर है और चंडिगड जो पुलिस का एक्जाम होने वाला उसके विसे में चंडिगड की जो महतोपुर्ण जी की है वो आपको यूट्यूब चैनल जीके विद सुमित भारदवाज के माध्यम से करवाई जा रही है तो आज़ा करता हूँ आपको सभी को अच्छे लगी बहुत इंपोर्टन जो क जम्म है वहां से हमने क्योशन को उठाया गया है और आपका जो यूट्यूब चैनल है जीके विद सुमित भारदवाज इसको आप सब्सक्राइब लाइक शेर जरू करें साथ में इस जीके विद सुमित भारदवाज के नाम से आपका टेलीग्राम गुरूप है और यह जी या कैपिटल कॉम्प्लेक्स चंडिगर्ड के किस सेक्टर में इस्थित है तो आपका जो पहला क्यूसन है इसका राइट आंसर होगा जो सेक्टर आपका एक है इसके अन्दर इस्थित है नेक्स्यूसन है अपका सरकारी म्यूजियum और आर्ट गैलर्य की स्थापना कब किए से उसके चाहिवरा हैं इसको बनाने करतें इसको बनाने का जो कारी प्रा में य। ़िए कारबू घंड़ के जो प्रांस बंड़ा दियंगे जो यहांसे से आपको बताना कि सेक्टर में है जो सेक्टर आपका 10 है 10 जिसको बोलते हैं वहां पर यह इस्थित है आपका ध्यान लगना ठीक है उसके जो बात जो 5 नंबर का क्यूसर आता है आपके पास की स्क्रीन पर है इलांते मौल चंडिगड की स्थेतर में इस्थित है तो आपको यहां पर जो राइट आंसर आपको मिलता है इलांते है वो इंडिस्ट्रियल एरिया फेस्ट वन के अंदर है नेक्ट चूसन है आपके पास भारत में तीसरा सबसे बड़ा सोपिंग मौल कौन सा है तो यहां पर भारत में जो सबसे बड़ा तीसरे नंबर पे आता है वो आता है इलांते सोपिंग मौल आता है यह चंडिगड में इस्थित है ध्यान रखना ठीक है और फेस वन के हमारा चंडिगड में इंडिस्ट्रिय एरिया है फेस वन है इसके अंदर इस्थित है नेक्स्ट क्योसन है आपके पास एलांती चंडिगड जो एलांती मॉल है जो चंडिगड में है वो कब बन कर तयार हुआ था इसका जो राइट अंसर है तो आपके माइड में चलना ची अप्रेल दो हजार पेरा के अंदर बन कर तयार हुआ था नेक्स्ट क्योस्तन आपके पास एलांती जो मॉल है चंडिगड मॉल ही कितनी छेतर में फैला हुआ है तो इसका जो राइट आंसर होगा बीस एकड में बना हुआ है बिलकुल राइट आंसर हो जाएगा इसका नेक क्योस्तन आपके पास स्क्रीन पर यहां पर जो दिखाई देर आपके सामने है आप बता सकते हो सांती कुझ जो पारक है चंडीगड के किस सेक्टर में सांती कुझ पारक जो सांती कुझ पारक है चंडीगड के सांती कुझ यहां पर लिखा हुआ है और चंडीगड का जो किस सेक्टर में स्थित है और साइंस म्यूजियम की बात करते हैं तो यह आपके सेक्टर जो 10 है इस में स्थित है तो टोपिरी पारक चंडिगड के किस सेक्टर में है टोपिरी जो पारक है चंडिगड के जो सेक्टर 35 है यहां पर क्या आपका सेक्टर 35 के अंदर टोपिरी पा कि टाउर ऊफ चाडिक्ट के किस एक्ट्र में था है तो यहां पर बात करते ह Lehr है चृड्गय का में सेंग्टव के श्चाडिक्ट का जुद्भान सय क्लाइब करते हैं यह कहई सक्तिंध कर दोस्तो 5 इसका जो राइट आंसर होगा वो कौन सब्सक्राइब सेक्टर 31 है वो चंडिगड में इस्तित है क्या जैपनीज गार्डन की बात अगर हमाँ करते हैं बहुत इंपोर्टन क्यूसन है उसके बाद है जैपनीज गार्डन हो कब बनकर तयार हुआ था बहुत इंपोर्टन क्यूसन आपके पास यहां से जैपनीज गार्डन की है इंपोर्टन क्यूसन है जैपनीज गार्डन है इसका उद्गाटन किस ने किया था यहां से क्यूसन आता है तो अगर हम बात करते हैं जैपनीज गार्डन है इसका उद्गाटन क्या था पूरु जो परसासक है सिवरा गर हम बात करते हैं जैपनिस गार्डन का जो फेस्टू है लोगों के लिए खोला गया था 2016 के अंदर यह खोला गया था बिल्कुल राइट आंसर है 2016 के अंदर ठीक है इसके बाद तेरिशिट जो गार्डण है यह कब बनका तयार हुआ था और अगर हम बात करते हैं यह तयार कब tuba वा था इसका जो राइट आंसर है 1979 1989 के अंदर ये बन कर तयार हुआ था नेक्च है fragrance garden चंडिकट के किस सेक्टर में जो fragrance जो गार्डन है चंडिकट का जो सेक्टर आपका आता है बिल्कुल इसका जो बहुत important जो सेक्टर है 3700 है इसमें इस्तित है fragrance जो गार्डन है उसके बाद है बोगन वीला पारक चंडिकट क किस सेक्टर के अंदर है बोगन वीला पारक के अगर हम बात करते हैं बोगन वीला पारक वैर यह जो कर सेक्टर की बात करते हैं जो आपका सेक्टर तीन है इसके अंदर क्या है बोगन वीला पारक स्थीत है बहुत ही इंपोर्टन क्यूशन है आपकी साबीज के सभी आपको ब पर्पमानान उस्थी नंबर पारः बेरнуться लिसित के लिए भृबध विला पारः इसके दर्पमाना बास बास नमबर पर कुशब्र अबनाए गया थैढ़ से स्थीपों अच्छे के नहीं ना सुस्थặc ईसके पास है आपके सामने स्क्रीन पर आता है और ने शाल्त किस ने किया था Julietि छिस को शाल्स को मिसाइल में ओस इंडिया के नाम से जाना जाता को सभी को पता ही चीज ठीक है अपके सामने इस्क्रीन पर और बौट ईंप Metroid Aurm तो वार मेमोरियल का उद घाटन किया था एपीज अब्दुलकलाम ने किया था जिसको Missile Man of India के नाम से जाना जाता आपको सभी को पता ही चीज थीक है Missile Man of India को है एपीज अब्दुलकलाम है नेक्स क्योसार आपके सामने स्क्रीन पर है और बहुत ही important है राजंदर पर का घंडिगर के कि सेक्टर अ क jagmria बात करते हैं राजंदर के नाम से आपके जानकार ही होगी अक्षे से, ने क्यूसन में आ जाएगी, आपके 25 नमर जो क्यूसन राजन पारक का जो नाम किसके नाम पर रखाया है, जो भारत के पर्थम जो राश्ट पती दे डॉक्टर राजिंदर पर साथ, जिसको बिहार का गांदी के नाम से जाना जाता है, और सबसे पैजाब और हवर हारियना ऊच नाले की किसने बनाई थी, यहां पर किस डूना आता है, पंजाब और हारियना ऊच नाले की बीदिंग किसने बनाई थी, तो यहां से यहें से इसको राइट हो जाएग है, लिकारभॉजियर है. यह प्रांस का ऐ, थियोका ल çık Schutz लूक्न सै कि में यह वह सही थी, ठीक है? नैक क्यूस愛 primeira के शिवन्टिसेम नंब्रकी शिवसन हो, और यहां कर हम बात करते हैं चन्डिगड के शेक्टर हैं यह किर्केट्स डिम में में इसक्टर ला के अंदर कर्कार, बहुत इम्पॉर्डन है, एक इनका coach होता है द्यानागना, चंडिगड कर्केट में क्या आता है, एक coach, तो 16 बंद योगे ना, एक team के अंदर, यहां पर देखना, 16 द्यानागना, ठीक है, 16 sector के अंदर इस्तित है दोस्तो, 28 नंबर पर आता है, नएक क्यूसन आपका screen पर है, नई जील, चंडिगड के किस sector में है, अगर हम बात करते हैं, नई जील, चंडिगड के किस sector में है, यह है, sector जो 42 सेक्टर इसमें इस्तित आपकी, 29 पर चंडिगड सेक्टर कहां इस्तित है, अगर हम बात करते हैं, चंडिगड जो सेक्टर है, यह किस सेक्टर है, कौन से सेक्टर हैं इस्तित है, तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा, इसका क्या है, 17 जो सेक्टर हमारा, इसमें इस्तित है, दोस्तों, दो आई और को He Congratulations है अपके सामनी स्क्रेन पर आता है डिश नंबर पिए अंतराष्ट्रा डोल म्यूजियूम चंडिगर के किस सैक्टर में इस्थित है अगर हम बात करते हैं अन्तराष्ठ्र डोल म्यूजियूँम की बात करते हैं इस चंडिगर के सैक्टर में आता है जो तो तीज जो सेक्टर रहता है उसमें डी उप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा कि नेक लुए यह फूर्ञ है 31 पर आता है अंतराश्च्य डॉल मियुजियम कि स्थापना कब ओई थी अंतरास्ट्य डॉल म्यूजियम की स्थाभ होना अगर हम बात करते हैं साथिए नाम से जानते हैं दोल्फिन के नाम से बना जाता है भारत यंदेर ऑट सृपना नेक्स्ट है जो बट्रफ्लाई पारक चंडीगड के किस सेक्टर में इस्तित है बट्रफ्लाई पारक की बात करते हैं चंडीगड के किस सेक्टर में सेक्टर जो 26 है यहां पर क्या है बट्रफ्लाई पारक है चंडीगड के अंदर नेक यूशन आता आथा आपको पास दोस्त तो पाम पारक चंडीगड़ में कहा श्थित है यह आप सेक्टर 42 के अंदर क्या है पाम पारक श्थित है सेक्टर के अंदर यह ध्यान रखना ठीक है उसके बाद नेक्ट इसन आपके सामनी स्क्रीन पर आता है वेली ओफ एनिमल जो वेली ओफ एनिमल है चंडीगड़ के किस सेक्टर में है तो वेली ओफ एनिमल जो आता है यह चंडीगड़ के सेक्टर होनचास के अंदर है उसके बाद बोटे निकल जो पार्ट पार्डन है आपका पार्क है यह कहां पर है यह आप कह सकते हो खुड़ा लोहारा में है, खुड़ा लोहारा के अंदर, बोटे निकल, ठीक है, बोटे निकल या बोटे निकल, बोटे निकल जो पारग है, आपका बोटे निकल पारग है, या आपका चंडिगड में स्थेत है, नेक्स्ट है किस शर्च नहीं चर्च और इसका जो राइट अंसर होगā वो क्या है 900 आका सेक्टर है यहाँ पर हिस्तित है नेक्स अने यह इंपोर्टेंट दोस्ट आपको यहाँ पर टिक लगा दिया समर्थी उप quería संडीर में कहां इस्तित है समर्थी उप्वन तो ये है सेक्टर वन के अंदर है समर्थी उप्वन जो गारडन है कहां पर है सेक्टर वन में नेक्स्ट है फिट्नेश टर्पल पार्क चंडिगड में कहां पर है जो फिट्नेश टर्पल पार्क है चंडिगड का जो सेक्टर दस है यहां पर इस्तित है पारक की बात करते हैं कहां भी दस के अंदर स्थित है नेक्स्ट है आपका हिबिस्कुल गार्डन हिबिस्कुल गार्डन चंडिगड के किस सेक्टर के अंदर देखों यहां पर 35 32 36 31 स्थीत है और लिगा कर तो top 5Right Culture में Can seu प्रेक्षिन की बात करते हैं यापց छोक्टी कर पहला है यह इसका कहा जाता है डी का राइट ऑप्षम को सेक्टर को कहा जाता है बहुत important question आपके पास, यह द्यान रखना, head of chandigad, तो sector आपका एक है, इसको head of chandigad कहा जाता है, next question आपके पास 43 number पे आता है, chandigad का हर्दय कि sector को कहा जाता है, तो यह भी बहुत important है, chandigad का जो हर्दय होता है, इस sector 17 को कहा जाता है, chandigad का हर्दय जाद दिल कह सकते हैं, तो यहाँ पे जो भार सरकार दवारा बनाई गई है, सुक्षम जीव वैग्यानिक प्रोधोगी करन संस्था बनाई है, सेक्टर 49 में बनाई है, डीस का राइस्टर आंसर हो जाएगा, अगर अभी तक आपने अपने चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है, तो जलदी सबस्क्राइब करण hem लाइक और सीर ज़रू करदे हो और है और फ्रिदाबाद भी पठलठाना इसको डॉक्टर मेड़ान के नाम से जानते हैं नेक्स्ट आपके पास ताज होटल चंडीगड के किस सेक्टर के अंदर है जो ताज होटल ध्याना करना यह किस सेक्टर के अंदर है सेक्टर जो 17 है इसमें इस्थित है और इसका जो राइट आंसर हो यह डी हो जाएगा सेक्टर 17 ठीक है doing नेक्स्तन आपके पास JW Marriott होटल चंडीगड के किस सेक्टर में आता होटल ये जो 35 यहां पर इस्थित ठीक है JW Marriott होटल है यहां पर डेलली तो होटल 왔 चंडीगड के किस सेक्टर 48 नंबर पर जो क्यूसन है डेलली लली Translation होटल है प्रेस्टोडेंट वो किस जगह पर है तो IT पारक में आता है भी सका राइट अंसर हो जाएगा तो IT पारक है वहां पर क्या पर दललीत होटल है तो यहां से हम इस परकार से बात करते हैं तो आगी हम जो क्यूसन अमारा आता है नेक क्यूस्टन की तरफ हम चलते हैं बढ़ते हैं और हमारा नेक क्यूस्टन आपके सामने है बिल्कुल इसका राइट आंसर बताओ सिवालिक होटल चंडीगड में कहां पर है अगर हम बात करते हैं सिवालिक होटल की बात करते हैं सिवालिक होटल चंडीगड में कहां पर है तो यहां पर हम बात करते हैं आपके सामने स्क्रीन है सिवालिक होटल कहां मिलेगा सेक्टर 17 के अंदर कौन सा होटल सिवालिक होटल ह द्यान रखना दोस्तों नेक्स उस्वर 50 प्याता है मांट व्यू होटल चंडिगड के किस सेक्टर में हैं अगर मांट व्यू की बात करते हैं तो इस सेक्टर आपकर 10 है यहां पर कौन सा होटल मांट व्यू होटल है चंडिगड के अंदर सेक्टर 10 के अंदर है नेक्स कि बात करते हैं यह क्या उन सी पर्क प्लाज़ा हौटन चन्डीगप के सेक्टर में हैं। के वह दो यह आपके रिश्टोरेन्ट होटन के पराइक प्लाज़нуться होटन सुनधर हो जाएगा पर्स सच्टानिकप end में। पार्क भी वोटल गरवर सेंटर теया है इसकी दाना मैंद इसका रिपर कैसे चाहिए को क tomaूंसे को पर सब्सक्राइब करती है जो कला चैनल के लिए समझे और इसको आप लाइक शेयर ज़रूर करें दोस्तों ताकि किसी भाई की हेल्प हो अपना जो यूटूब चैनल है जी के वीद सुमीत भार्दवाज के नाम से आपको सभी को स्टार्टिंग में बताया था इसको सब्सक्राइब जरूर कर लें नेक चिसे नब 35 पर आता है चंडिगफ जो रैडड क्रोस कारियल है कहाँ पर है चंडिगफ च्पर का टैगओर त्याटर किसी सेक्टर के अदर बोगत important qution यहां पर चंडीखड का सो टैगोर तियटर सिनेमा घबर है और और किस सेक्टर के अंदर है टैगोरस लिए यहां पर यह क्यों सनर आते है जो टैगोर सें लिएत करते हैं वह आपका 18 के अंदर देतना कमके अगना आपकी 18 साल की ये जो हो जाएगी तब ही आपको सिनेमा के अंदर देखने जाना है उससे पहले आपको नहीं जाना तो 18 ध्यान अगना आप ठीक है 18 ने किस्तन आप जी आपके पास 57 पर आता है चंडिगड में पूरो मुख्यमंतरी पंजाब की बे अंद सिंग समाधी कांगे जो चंडिगड के पूरो मुख्यमंतरी पंजाब की बे अंद सिंग के समाधी कांपर कौन से सेक्टर में है जो पंजाब की सीम भी रह चुके है और चंडिगड से सम्मद है इनका अगर इस परकार से क्यों से ना आता जो सेक्टर आ नहीं हुए देहना ना बेयंद सिंग की और डी सका राइट आंसर जाएगा नेक उस्तन है टीमबर मार्केट और यह टीमबर होथे लकड़ी की मार्केट होती है चंडिगर के किस सेक्टर में तो यहां से चंडिगड की phase 1 के कितने sector बनाएगा हैं तो इसमें बहुत इंप्ोरटन है चंडिगड का फेज है कितने बHIंज बहुत बॉधंपटा है फेज इंगे 3 सेक्टर हैं सेमें 200 दिया है चंडिगड की दूसरा फेज physicists कि बना हैं चंडीगड का उसमें 31-47 जो सेक्टर वहाँ पी बनाएगा है दूसरे फेज के अंदर इसके बाद इसका राइट अंसर हो जाएगा फेज के बाद करें दूसरे फेज में 31-47 इसका राइट अंसर ए हो जाएगा नेक्स्ट है गांधी भावन एक्साट वाक्यूसन है गांधी भावन चंडिगड़के किस सेक्टर के अंदर है गांधी भावन की बात करते हैं सेक्टर जो 14 है इसके अंदर गांधी भावन 20 का राइट अंसर है नेक्यूसन बासर नंबर पे आता है बाल भावन चंडिगड़ किस एक्टर में स्थित हैं वक्रमाल वहन की बात करते हैं तो अटे के बात करते हैं जैसा कि आपके सामने क्लब यहां पर थोड़ा सांथी और है यहां से आपके क्यूसलब अवाज से बात करें ?! यहां से चंडिगड का लेक कलब किस सेक्टर में है लेक कलब की बात करते हैं जो लेक कलब है यह आपका सेक्टर एक है इसके अंदर लेक कलब है लेक क्या होती जील का कलब ठीक है यहां पर जील है उसमें डांस वगरा जो कलब होते हैं इस परकार से हैं ठीक है चंडिगड कल कलब चंडिगडगर कि नेक कुसे सेक्टर सेक्टर 받고 हुए एक के अंदर और तर हैं को थोड़ा मुझे जल्दी जल्दी घरवा देता हूं आपको चंडिगडगर में प्रेज कलब किस्यश्टर के नदर एक 27 दोगे सेक्टर के अधर घ्रिंद अले की अटारा के लिए इसके बाद जब ने क्यूस्टान आ दोस्तों इंपोर्टण पर ये रोमा ओटल चंडिगड की किस सेक्टर में एरोमा होटल इस्तित है एरोमा होटल नेक क्यूस्तन आपका पिकाडली होटल चंडीगड के किस सेक्टर में है पिकाडली होटल की बात करते हैं यह आपका सेक्टर 22 के अंदर पिकाडली होटल ज्याहनतम चैक्क्र 22 में इसका राइट आंशर सी हो जाएगा नेक्युस्तन आपके सामने है सत्तर पे किसान भाउन चंडिगड़की किस सेक्टर में किसान भाउन की बात करते हैं 35 के अंदर किसान भाउन और किसान के नेता किसे को गहते हैं अगर हम बात करते हैं में चोदी चरण सिंग को किसान नीता के नाम से जाना जाता है ठीक है भारत के साथ वे प्रधान मंत्री बने दें चोदी चरण सिंग तो किसान बहुन की बात करें तो कितना है पैंति सेक्टर पंचाइद बहुन चंडिगड की किस सेक्टर में है पंचाइद बहुन है वो चंडिगड के किस सेक्टर में आता है तो यहां पे पंचाइद बहुन की बाद आती है तो किसमें आता है अठारा जो सेक्टर आता है इसमें पंचाइद बहुन का उलेक किया गए अठारा सेक्ट तो यहां पर हम बात करते हैं चंडिगड का यूटी गेस्ट हूस है यह सेक्टर 6 के अंदर आता है 20 का राइटर अंसर हो जाएगा और ही सब क्यूस्टन आपके एक्जाम में आई हुए है बहुत इंपोर्टन क्यूस्टन है तो इसको चानता पिंचोर गार्डन जाता है इसका इसकासर हो जाएगा तो यहां पर आम बात करते हैं जो पंजगुलामी हा के इस्तित जैकि मैंने आपको बता है पंजब पढ़ता है लिग दो कि नया की ओंसन हैं आपका 75 नमबर भी पंजब सचिवाले जो पंजब कॉर्ड है जिसको हम अगर सची वालले की अगर एक के बाट करते हैं अगर हम बात करते हँ हाई-स इक सक्ट्रेट र तोनों का कौमनी हाई हर रहा-वै इसका द्यान रर्मणा ठीक राइट आंसर नेक्स आपके 77 कुस्तर ने पंजाब विधान सभा चंडिगड के किस सेक्टर के अंदर है जो अपनी हर्याना की पंजाब विधान सभा है हर्याना विधान सभा और पूछ ले पंजाब विधान सभा दोनों किस सेक्टर के अंदर आती हैं एक सेक्टर के अंदर खी यह रहा आपके सामने देखो आगया ना तो यहां पर हम बात करते हैं हर्याणा विदान सब्सक्राइब चंदिगड के किस सेक्टर के अंदर तो दियानक ना जो सेक्टर हमारा एक है यहां पर हर्याना की भी है और पंजाब की भी है नेक युस्तन आपके पास 79 पर देनिक समाचर पत्र है इसका जो कारियल है वह कहां पर सेक्टर 25 में है द्यानक ना सेक्टर 25 के अंदर इस्थित है ठीक है नेक युस्तन आपके सामने स्क्रीन पर है दी ट्रिब्यून समाचर पत्र कारियल चंडिगड में कहां इस्थित है तो यहां पर दी ट्रिब्यून की बात क सब्सक्राइब कुरोगए रिटास पूर में एक पर्तार हो देख के सत्यानखना जो two select 181 के अंदर होई होई हो इसके सत्राइक पर्ता नगे क्यों सब्सक्राइब करने के लिए तो बहुत बढ़िया क्योंतन्ry पर इसके दियंकिंक करना करना कई अलबर्टमेर के दवारा इसका नियमान के लिए महान चीत तर चंडिगण का जो नक्सा बनाने का jour कार्य की किसे दिया था सबसे पहले कि ऐल्बट मेर कि दबार को दिया गया ता इस इस का जो राइट आंसर है आप अल्बट जो मेर कहां का निवास सी था जो ये बंदा था ओस्टीलिया का निवास सी था इसमें जो आंसर मानना है चंडीकट जो पिछली बाइस में एक cat explosi अमरीका वी तो चंडीगड में एक्जाम में आता है ऑई इसका राई आइट आंसर मानना है ठीक है इस ध्यान रखना नेक्स्ट आपके पास 84 पे question आता है बाद में चंडिगट सहर के मांचितर को उत्यार करने की जिम्मेदारी किस अ दे थी बाद के अंदर जो चंडिगट का नक्सा बनाने की जिय्मेदारी किस ने दी थी रोबर्ट कोज को दी थी ध्यान देना थीक thing यहां से हमने हमेश्य पढ़ते हैं और इसका राइट आंसर हमने पढ़ा है फ्रांस सद्यान अखना क्या है वैसे फ्रांस है पर एक्जाम में क्या मिला था इसको जर्मनी दिया था अगर आपको नेट पर देखो तो वहां पर स्विजर लेंड मिलेगा आपको इनका जनम तो यहां यह कहां का निवासिया था फ्रांस का निवासिया था जनम कहां पर जर्मनी तो इसका राइट आंसर क्या माना था जर्मनी माना था द्यान रखना भाई इतनी बात बस आप इतनी बात को द्यान रखना है ठीक है नया क्यूस्तने 86 पर आता है आपका चंडिगड सह जो नियु रखत सेक्टर का वो एक के अंदर रखा था ठीक है भाई कि एटी सेवन पे आपके पास क्यूशन आता है कि जंडगर्णा दो हजार ग्यारा के अनुसार चंडिगर्ड सेर का अच्छा आपका इसका हमारी नहारों का 012-890 प्रकार से तो 0-100 2 तर लेडलाइन जो नंबर गोड़ होते हैं यह ऐती नाइod 89 पर आता है आपका बहुत important question है चंडिगर जो सहर की गाड़ी पंजीगर्ड संख्या है वो कितने से कितने होती है 89 पर जो गाड़ी की पंजीगर्ड संख्या हो जैसे अपने हारियाना में HR 35 होता है HR 34 होता है HR 36 होता है पर चंडिगर्ड में CH 1 से लेकर CH 3 तक होती है दिहान रखना तो इसका A right answer हो जाएगा नबबा में आता है अब रोज की बार चलिए रोज गुलाब का फूल जो कहते हैं न आपने सौंग भी सुना गया अप खूलों को राजा को ने गुलाब होता है इस परकार से सौंग भी है तो रोज गाडन की अगर हम बात करते हैं रोज गार्डन में प्छूलों की कितने परजातिया पाई ज पुलीस का महिला और बच्चों की साहता के लिए नमबर कितना है। ने चंडीगर्ड पुलीस है वो बच्चों महलाओं की साहता के लिए किते नमबर जारी किया है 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 नाइटी फॉर पे क्यों से नापका चंडीगर्ड पुलीस का वरिष्ट नागरिक साहता नमबर क्या है वरिष्ट नागरिक के लिए साहता नमबर जो निधार्द के रही है यहां पर चंडीगर्ड पुलीस ने जो कई हैं 112 ही वरिष्ट नागरिक के लिए हैं हल्प लाइन नमबर जाहता इंपोर्टेंट है नेक्क क्यूस्टन आप 95 पे आते हैं चंडीगर्ड पुलीस का ट्राफिक पुलीस साहता नमबर के लिए जो ट्राफिक पुलीस फिल्प ने नमबर है वो कितने हैं वो एक जार तेर्टी से ध्यारगना ट्राफिक पुलीस जो हेल्प नमर एक जार सोरी तेरता 73 ठीक है पुलीस कंट्रोल जो रूम है यह द्यान अकना एक किस सेक्टर के अंदर आता है यह आपका जो सेक्टर नो है वहाँ पर द्यान अगना ठीक है आपको पुलीस रूम के अंदर नहीं आना तो नो द्यान लगना बिल्कुल राइट आंसर इंपोर्टेंट भी आपके चंडीगर जो पुलीस लाइन किस सेक्टर के अंदर है भाई बहुत इंपोर्टेंट क्यूसन है अगर चंडीगर पुलीस लाइन किस सेक्टर के अंदर है चंडीगर जो पुलीस लाइन किस सेक्टर के अंदर है चंडीगर जो पुलीस लाइन किस का राइट अंसर हो 98 जो क्यूसर आपके पास बहुत इम्पोर्टरण है 98 जो क्यूसर आपके पास क्यूसर थोड़ा दिमाख आप खुद भी लगा सकता है इसमें चंडिगट ट्रैफिक पुलिश लाइन की सैक्टर के अंदर है अगर हम बात करते हैं चंडिगड जो पुलिश लाइन की सेक्टर के अंदर है यह आपके पास है 29 के अंदर पुलिश लाइन की बात करते हैं तो 29 के अंदर आता है तो इसके बाद आता है आपके पास 99 क्यूशन आता है चंडिगड पुलिश दवरा लोगों कुई सिकायत है त तो आप जो कोल करते हूं जो मसीन लगाई है सिकायत ये तू जो मसीन लगाई हो किस सेक्टर के लगाई गई यहां से जो क्यूशन है आपका सेक्टर 22 है उसके अंदर लगाई है आप अपर इस आपशन बिलकूर राइट रहेगा नेक क्यूस्टन है जी आपके लिए स्क्रीन पर है पुलिस संस्था को भारत में किसके दवारा लागू किया गया था या शुरू किया गया था तो यह जो पुलिस संस्था है अंग्रेजों के दवारा किये तिर इसका राहिट आंसर है आपके 100 क्यूस्टन होगे बहुत इंप इंपोटन्ट रहेंगे और जल्दी आपके लिए नई वेडियो लॉंज करके लाओं important question की में जो आपके चंडीगड पुलीस रोडवेस, गंडेक्टर, सभी एक जामों जोंच चंडीगड कॉर्ट है सभी के लिए important रहेगी चेंटिगड पुलिस का repeater station कहां पर है बहुत important क्यूसन है द्यान रखना IMP लगा लेना भाई इस पर repeater जो है वो कहां पर है तो हम बात करते हैं ये मनाली के अंदर पढ़ता है मनाली के अंदर पढ़ता है द्यान रखना ठीक है उसके बाद है पुलिस महा निदे सक DGP की कार में कितने स्टार होते है DGP की बात करते है डारेक्टर जनरल ओफ पुलिस तो इसकी जो कार में कितने स्टार होते है थ्री स्टार होते है इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें पूचे कितने स्टार होते है पुलिस महा निरक्षक आइजी पी किया कर कैंदर कितने चार होते ही इंस्पेक्टर जनरेल औपुलीस महा निरख्षक होते हैं पुलिशु इसकी कार के अंदर कितने चार इनकी कार के नदर वहाँ टू स्टार डू उते हैं भी इसका राइट.- आणसुर हो जाएगा नेक्स्ट है आपका एकसोचारड पर आता है आपका क्यूसर है चंडिगड पुलिस का ट्रैफिक पारक कि सेक्टर के अंदर है चंडिगड पुलिस का ट्रैफिक पारक की सेक्टर के अंदर है चंडिगड पुलिस का ट्रैफिक पारक की बात करते हैं सेक्टर जो 23 है वहां पर आपका क्या है चंडिगड पुलिस का ट्रैफिक पारक इस्थी कि can do पुलिस महान हिदेसक करें पर क्या लगे होते हैं तो यहां के लिए leaks क्यों संदे दोस्तों और आसा करता हूं आपको अच्छे लग रहे होंगी और जल्दी ही मैं आपके लिए नई वीडियो अच्छे जीके की लांच करके लाँगा और आपके लिए जो इंपोर्टन्ट क्योसन है कि आपके पास देखिए 106 नम्बर पर पुरिश उप महानी देशक के कंदी पर क्या लग लगो होते हैं जो पुलिश को महानी देशक होते हैं इकके कंदी पे क्या लगोते है असॉस्तम इस Mom लगाुता जाना इंपोर्टन है तो दोस सलते हैं उस पे लिखा हनाता सत्य उम्य उसे थी एक सो साथ नंबर पर आपके अधाय पुलिस उप महा निरक्सक की कंदीब क्या लगा उता है उप महा निरक्सक की बात करते। इसके आधा बता है असोग स्थम्ब और दो स्टार लगे होते हैं डी इसका राइट आंसर हो जाएगा ध्यान रखना भाई कि ने क्यूस्तन है जी आपके लिए 108 पे आता है पुलिस सेनियर पुलिस अधिक सक एसस्प के कंदी पर क्या लगे होते हैं तो सीनियर सुप्रीडेंट और पुलिस सीनियर सुप्रीडेंट और पुलिस इसके जो कंदी पर लगे होते हैं असोग स्थम्ब लगे होते हैं दो स्टार लगे होते हैं ठीक है तो इसका on या has a retention हो जाएगा जब मैं outta 109 पर क्रीश अदिख सकूट के कंदी पर क्या लगा होता है स्क्राइबर G República कि अधका कुनोज करते हैं कि असोक स्ट्म लगा होता है स्टार इस क्या लोता इक स्टार लगा होता है 20 का राइट अंस है 110 पे आपके क्यों सनाते हैं पुलिस उप अधिक सक DSP के कंदी पर क्या लगा होता है DSP की बात करते हैं deputy superintendent of police इसके जो कंदी पर लगा होता है वह आपको पता हुने तीन स्टार और और निला फिता लगा होता है आपके पास तीन स्टार लगे होते हैं उसके और निला फिता लगा होता है DSP पर तो 20 का राइट आंसर हो इन यहां पर आम बात करते हैं इसकोба करते हैं इसके कंदे पर एक ज्टायर दहना कनाब 114 की बात करते हैं इंपोर्टन के उसन चंडिगड पुलिस में इंडियन रिजर बटालियन जिसको IRB बहुत थापना कब होई तो IRB की जो स्थापना होई थी 2009 के अंदर होई थी इंपोर्टन के उसन यह वाला द्यानक ना IRB की स्थापना कब होई थी तो यहां पर यह क्योस्तन आपके लिए चंडिगड पुलिस के लिए इंपोर्टन हो जाएगा आपके लिए जो IRB की स्थापना है किस महा ने रख सकते सम्वेटी सांती कुमर्जेन जब उस पुलिस के क्याते है महा ने रख सकते उस समय तो ए इसका right answer हो जाएगा नेक्स चुस्तन आपके पास चंडिगड पुलिस जो IRB है complex कहाँ पे है तो यह आपे हम बात करते हैं कि IRB का जो complex हो कहा है सारंगपूर के अंदर है कहाँ पे है सारंगपूर में इसका जो right answer सारंगपूर के अंदर है नेक्स चुसन आपके पास चंडिगड की जील कहाँ इस्तिते है अगर जील की बात करते हैं कैदीओ को रखा जाता है चंडिगड जील कहाँ पे पुझ हिंl के अंदर है 118 पे क्यूसन है चंडिगट पुलिस लिचाओं.े तो इसका जो राइड आंसर आता है 21 अक्टूबर क्या बनाती है? तोев के अहला कि लिए यह are आपके देखों कितने इंपोर्टेन है और अब य cettethey, अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं जिकी भी सुमित बादवाज को तो आप जल्दी किए जी ताकि आपको नेक्स वीडियो जल्दी आपको मिलेगी दोस्तों यह देखिए नेक्स इसन आपके सामने 119 पर आता है चंडिगड पुलिस के नियमों के तहत सराब पीकर गाड़ी चलाने पर कितने महा की जिल हो सकती है यहां पर अगर सराब पीकर गाड़ी चलाओ गया तो ट्रैफिक रूल के अनुसाद तोड़ोगे रूलों को आप तो आपको सजा मिलेगी 6 महा की सजा मिलेगी जेल हो सकती है आपको नेक्स्ट आपका जी 112 120 वा क्यूसन है जी एम ऐसा है चंडिगड की किस सेक्टर के अंदर है तो आपको यहां फुल फोरम बताओ ने जीए जी का मतलब होता गवर्मेंट एम का होता है मल्टी एस का होता है स्पेशलिस्ट ऐसे होता होश्पिटल तो क सफसे संका के अंदर राइट आंसर हो जाएगा मैं और भूस के आपको फ्रीक्री कोन चंडिगड में कौन सा सेक्टर नहीं है गें बहुत वालब कम दोस्तों में वह ईंघ्च कौो बक्राइक और तेरा नहीं इसको नहीं तयान रखना ठीक है कुछ जगह 15 नहीं बारा नहीं दिखाते 13 मैं अथी कि नहीं आपके चंडीघड रो गार्डन के स्थाप्ना कभीए थी से कि उनीजसो सतावन के अंदर होई थी डीज का जाकी रूज गार्डन का हजाता है जिसको चंडिगट रोज गार्डन के स्थापना किसके दवरा की थी इंपोर्टन की हर फिर पूच जो रोग गार्डण है किस एक एक के अंदर आता कि सेक्टर के अंदर यह का राइट आंसर है सबस्द इसका रोग गार्डन कितने चेतर न फ्ल में फैला हुआ है तो कितने चेतर प्रुष्कार मिल चुका है तो नेक चिंद को जो पुरुष्कार मिला था इनकी जो आयू उन्हीं नभवर्स थी ना उस नभवर्स मिला था जब यह नेक चंद जी नभवर्स के थे उससे मिला था नेक चंद जी को पदम स्री अवार्ड कितने वर्स की आयू में मिला था 90 B option इसका राइट अंसर है नभवर्स साल के मिला था नेक चंद जी के निर्माता स्री नेक चंद जी की मर्वर्स का नाम पूरा क्या है तो इसमें देखना रज्जाकी रूसेन रोजगार्डन है जो भारत के जो राष्ट पती देह चुके हैं जिसका कार्यकाल के दोरान पहल नेक कार्यकाल के की दोरान क्या होई थीー मर्ति कवी थी जाकिर hoon سैन क्यूंती धि री उच्छान लेजह रिणा रश्ची राश्ट पती शिस सासन लगा पहला तो समय राश्ट पती भार्रांजियकों जाकिर हुसान उत्य थी दोस्तों तो यह Qisndag बनते हैं यहां से घर हम बात कह amek I am scholarships किसे नाम पर पड़ा है तो मैंने आपको बता है बार के जो पूर्वराष्ट 토ती है उप ometilli और इनका गाडन का नाम जकीर में रोजगार्डन नखत गया है था ठीक है यहां इंपोर्टन क्यूस्स नहीं आपके लिए बहुत एक्जाम हर एक्जाम में देखने को मिलेंगे आपको रोज गार्डन को कब तयार करके आम नागरिकों को खोला गया था भई यह रोज गार्डन त्यार हो गया और जो हमारी आम लोग है कोई भी वैक्ति उसके अंदर जा सकत है तो फो कि यह खोला गया था तो यह कोग czł grade थाएआञ तो उनजिसो सचक में छोग इसकी सिर्वड़ रोज गार्डन बनाने का सपुम्साय किसे जाता है जो रोज गार्डन बनाने का स्डीय जाता हुग किसे जाता ह। नहीं पर बहुत activities आई चार विद्वान दे रखे है तो जो पर्थम चीफ कमिशनर है उनको जाता है तो रोज गार्डन को जो बनाने का तुसर है जाता है तो यहां पर हम बात करते हैं मैंने इस वीडियो के अंदर 134 क्यूसन करवाए आपको नेक्स वीडियो आपके लिए जल्दी लेका हूँगा चंडेगड जीक्के की ध्यान रखना दोस्तों यह जो आपको जीक्के है वो यह आपको चंडेगड पुलिस का एक्जाम है चंडेगड ड्राइवर हो गया चंडेगड कंडेक्टर हो गया चंडेगड कोट हो गया इस परकार की जितने भी एक्जाम है वो जहां पर चंडेगड जीक्के आती है कुछ इसम गी है तो आप अपना चैनल है, Jka with Sumit Bharvard backwards सुटिओ पर है, और इसी के साथ जो अपना, जो अगर टेलिग्राम पर आपको पेडियक चाहिuke है चो टेलिग्राम पर पर भी आप जा सकते हो, Jka with Sumit faard Mahar। डाल सकते हो, सुमित बहारद्वाज डाल सकते हो यहां पर तो यह चीज़ आपको वहां पर भी मिल चाहिए जिकेविस सुमित भारद्वाज तो भारद्वाज में थोड़ा spelling सब्सक्राइब भारद्वाज भारद्वाज यह अपना टेलिग्राम पर है और साथ में ही आप फेस्बुक पर भी है और अगर आप इस्टाग्राम पर आना चाहते हो कोई डिस्कस करनी तो आपको करना है at the rate mk.bhardwaz b-h-a-r-d-w-a-z और डोट पिछेतर बाद पिछेतर करना आपको तो यहाँ पर अपना इस्टाग्राम जो चैनल है वहाँ पर आ सकते हो फोलो गर सकते हो तो यह आपको वीडियो कैसे लगी कमेट्स करके जरूर बताएं आज के लिए सभी को धन्यवाद थेंक्यू